मुरादाबाद में जनता को संबोधित करते हुए योगी का बयान, कहा गुंडा मुक्त है प्रदेश, यूपी में या तो गुंडे जेल में या जहन्नुम में। निर्वाचन अधिकारी से बीजेपी ने की इमरान मसूद की शिकायत, चुनावी प्रचार में भड़काऊ बयान देने का लगाया आरोप। पिता मुख्तार अंसारी की मौत के बाद अब बेटे अब्बास को है जान के खतरे की आशंका, सुरक्षा को लेकर कोर्ट को दिया प्रार्थना पत्र। इमरान मसूद पर बोले केशव प्रसाद मौर्य, कहा मुंह में राम बगल में छुरी। यादव समाज के सामने स्मृति ईरानी का गांधी परिवार पर वार, कहा कोरोना काल में गांधी परिवार नहीं आया अमेठी, मैंने जनता को मुहैया करवाई बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं। योगी ने कहा यूपी में गुंडे या तो जेल में या फिर जहन्नुम में। निर्वाचन अधिकारी से बीजेपी ने की इमरान मसूद की शिकायत, अब्बास अंसारी को खतरे की आशंका, कोर्ट में दिया प्रार्थना पत्र। पुष्कर सिंह धामी का यूसीसी के हवाले से विपक्ष पर निशाना, इमरान मसूद पर मौर्य का वार, कहा मुंह में राम बगल में छुरी। यादव समाज के सामने स्मृति ईरानी का गांधी परिवार पर वार। मुरादाबाद से चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए CM Yogi ने कहा यूपी में ना कर्फ्यू ना दंगा, सब चंगा। योगी 23 मिनट के भाषण में विपक्षी दलों पर जमकर हमला किया, कहा बीजेपी शासनकाल में सभी को सुरक्षा का माहौल दिया गया, जबकि एसपी, बीएसपी और कांग्रेस के राज में अपराधियों को सरकार का संरक्षण प्राप्त होता था। कहा आपने 2014 से पहले भारत को भी देखा है और उसके बाद का भारत भी आपने देखा है। दुनिया में मात्र 10 वर्षों में कोई देश किसी तरह तेजी के साथ विकास के पथ पर प्रगति कर रहा है, उसका उदाहरण आपके सामने है। CM Yogi ने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में देश का सर ऊंचा हुआ है। बीजेपी के शासनकाल में अपराधी या तो जेल में है या जहन्नुम में है। सीएम ने देश की जनता से एसपी, बीएसपी और कांग्रेस के बहकावे में न आने का आह्वान किया। सीएम पुष्कर सिंह धामी शनिवार को गरुड़ के मेला डूंगरी हेलीपैड पहुंचे। इस दौरान बीजेपी कार्यकर्ताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। सीएम धामी मेला डूंगरी हेलीपैड से कार में सवार होकर रामलीला मैदान के लिए निकल गए। इसके बाद सीएम धामी ने रामलीला मैदान में जनसभा को संबोधित किया। लोकसभा चुनाव के तहत प्रचार करते हुए पुष्कर सिंह धामी ने यूसीसी के हवाले से विपक्ष पर निशाना साधा। पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि हमने आपसे समान नागरिक संहिता का वादा किया था, लेकिन विपक्ष के लोग मुस्लिम पर्सनल लॉ की बात कर रहे हैं। सीएम धामी ने कहा, हमने आपसे वादा किया था कि हम समान नागरिक संहिता लाएंगे। बताते हुए खुशी हो रही है कि हमने उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता का विधेयक पारित कर दिया है। हम एक तरफ देश में समान नागरिक संहिता की बात कर रहे हैं और Congress party Muslim personal law की बात कर रही है।
केंद्रीय मंत्री और सांसद स्मृति ईरानी ने अपने आवास पर यादव समाज के साथ बैठक की, साथ ही लोकसभा चुनाव में अपने लिए समर्थन मांगा। इस दौरान उन्होंने गांधी परिवार पर भी जमकर निशाना साधा। यादव समाज के बैठक के दौरान स्मृति ईरानी ने कांग्रेस और गांधी परिवार पर निशाना साधा। कहा, कोरोना काल में गांधी परिवार का एक भी सदस्य अमेठी नहीं आया। कहा, उस समय मैंने अमेठी के घर घर जाकर लोगों का हाल जाना और बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया करवाई। कहा, बीजेपी सरकार बिना भेदभाव के विकास कार्य कर रही है। लखनऊ में अपना दल कमेरावादी के कार्यालय में अनुप्रिया पटेल की अध्यक्षता में लंबी बैठक के बाद पीडीए मोर्चा ने अपने उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी। इसकी जानकारी देते हुए राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य अजय पटेल ने कहा कि पीडीए मोर्चा मजबूती से चुनाव लड़ेगा। साथ ही कहा कि अन्य सीटों पर भी जल्द उम्मीदवारों की घोषणा कर दी जाएगी। आज यानी शनिवार 13 अप्रैल को सुबह साढ़े चार बजे पुलिस की कड़ी सुरक्षा के बीच अब्बास अंसारी को कासगंज जेल के लिए रवाना किया गया। जानकारी के लिए बता दें कि अब्बास अंसारी की तीन दिनों की कस्टडी पेरोल खत्म हो गई है, जिसके बाद उससे मिलने उसकी परिजन भी जेल पहुंचे थे। अब्बास ने इस बीच अपनी पत्नी और भाई से मुलाकात की। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद उसके बेटे और मऊ सदर से विधायक अब्बास अंसारी को भी मौत का डर सता रहा है। उसने सीजेएम गाजीपुर की कोर्ट में प्रार्थना पत्र देकर जान का खतरा होने की आशंका जताई है। बता दें, जमीन हड़पने के मामले में अब्बास पर केस चल रहा है। बता दें, इससे पहले कोर्ट में मुख्तार अंसारी ने भी कोर्ट में जान का खतरा होने की बात कही थी। इमरान मसूद के भड़काऊ बयान की शिकायत बीजेपी ने निर्वाचन अधिकारी से की है, साथ ही उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। बीजेपी का आरोप है कि इमरान मसूद ने कांग्रेस की ओर से जनसभा को संबोधित करते हुए एक वर्ग विशेष को भड़काने की कोशिश की। इमरान मसूद ने अपने संबोधन में कहा था कि अगर एक बार फिर से बीजेपी की सरकार आ गई तो सबसे पहले इलाज मेरा और आपका होना है, याद रखना। बाराबंकी में दावत खाने आए लोगों को बासी खाना खिला दिया गया, जिससे 31 लोग फूड पॉइजनिंग का शिकार हो गए। सुबह से ही लोगों की हालत बिगड़ने लगी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। दो घंटे बाद लोगों की हालत में सुधार आया, जिसके बाद डॉक्टरों ने राहत की सांस ली। लखीमपुर खीरी में एक व्यक्ति की पुलिस हिरासत में मौत हो गई, जिसके बाद लोगों ने पुलिस पर पिटाई करने का आरोप लगाते हुए जमकर प्रदर्शन किया। बता दें, पुलिस उसे हत्या के मामले में पूछताछ के लिए थाने लेकर आई थी। व्यक्ति की मौत के बाद ग्रामीणों की पुलिस से झड़प हो गई। ग्रामीणों ने व्यक्ति के शव को चौराहे पर रखकर प्रदर्शन किया। ग्रामीण पुलिस वालों पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं।
Uttar Pradesh में अप्रैल के महीने में फ्री राशन वितरण की तारीखों का ऐलान हो गया है। अधिनियम 2013 के तहत कोटे की दुकानों पर आज से मुफ्त राशन मिलना शुरू हो गया है और 29 अप्रैल तक मुफ्त राशन दिया जाएगा। इस महीने से नई व्यवस्था के माध्यम से ई वेइंग मशीन से राशन का वितरण किया जाएगा। फतेहपुर में तलाशी के दौरान पुलिस को देखकर गाड़ी ने अपनी रफ्तार बढ़ा ली। पुलिस ने जब गाड़ी का पीछा किया और रुकवाकर तलाशी ली तो पुलिस के होश उड़ गए। कार से लगभग 16 लाख रुपए की चांदी बरामद हुई। पुलिस का कहना है कि गाड़ी के मालिक के पास चांदी के कोई पुख्ता दस्तावेज नहीं मिले हैं। चांदी का कुल वजन 18 किलो 924 ग्राम बताया जा रहा है। उड़न दस्ते की टीम और आयकर विभाग ने चांदी को जब्त कर लिया है और ट्रेजरी में जमा करा दिया है। ई रिक्शा पर युवकों ने खुलेआम स्टंट कर अपनी और राहगीरों की जान को खतरे में डाल दिया। ई रिक्शा सवार युवकों ने सड़क पर हुड़दंग मचाया। स्टंट का वीडियो भी सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो गढ़ कोतवाली क्षेत्र का बताया जा रहा है। जिले के जहांगीरगंज थाने में पिटाई और वसूली के मामले में पुलिस अधीक्षक ने तीन सिपाहियों को निलंबित किया। पूरे मामले की जांच के लिए एसआईटी का गठन किया गया है, जिसमें अपर पुलिस अधीक्षक पश्चिमी विशाल पांडे, क्षेत्राधिकारी टांडा शुभम कुमार और क्षेत्राधिकारी आलापुर राम बहादुर सिंह शामिल किए गए हैं। गोरखपुर से हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। सिरफिरे नौकर ने घर के अंदर घुसकर रिटायर्ड डॉक्टर की पत्नी और बेटे पर धारदार हथियार से हमला कर दिया, जिससे डॉक्टर की पत्नी और बेटे गंभीर रूप से घायल हो गए। भागते समय आरोपी की तस्वीर आसपास के सीसीटीवी में कैद हो गई। पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी है। बता दें, 10 साल पहले आरोपी उनके यहां काम करता था। वो डॉक्टर से मिलकर नौकरी मांगने के लिए आया था। जब डॉक्टर की पत्नी ने उसे बताया कि डॉक्टर साहब घर पर नहीं हैं, तो उसने झोले में रखे नारियल काटने वाले चाकू से उन पर हमला कर दिया। बलिया के सूरेमनपुर रेलवे स्टेशन पर ई रिक्शा और ऑटो चालक के ऊपर बाइक सवार बदमाशों द्वारा गोली चलाने का मामला सामने आया है, जिसमें युवक घायल हो गया। आसपास के लोगों ने पुलिस के सहयोग से दोनों घायलों को सीएचसी सोनबरसा पहुंचाया, जहां से दोनों की हालत नाजुक देख चिकित्सकों ने जिला अस्पताल रेफर कर दिया। बताया जा रहा है कि गोली पैर में लगी है। गोली किसने मारी, क्यों मारी, इसका अभी पता नहीं चल सका है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। बलिया में बोर्ड परीक्षार्थी ठगों के निशाने पर आ गए। साइबर ठगी करने वाले अब यूपी बोर्ड के परीक्षार्थियों और उनके अभिभावकों को फोन कर पहले बताते हैं कि परीक्षार्थी का रिजल्ट खराब हो गया है और वह एक विषय में फेल है उसके बाद परीक्षार्थी को पास करने के अवज में पैसे की डिमांड करते हैं। बातचीत के दौरान ठग ने भाई से कहा कि अगर तुम अपनी बहन का नंबर बढ़वाना चाहते हो तो इलाहाबाद बोर्ड ऑफिस चले जाओ, वरना ऑनलाइन पचास हजार भेजो तो मैं नंबर बढ़ाकर उसके अंक पत्र पर उसे पास कर दूंगा। वहीं बलिया के जिला विद्यालय निरीक्षक रमेश सिंह का कहना है कि ठगों द्वारा ऐसे फेक कॉल की शिकायत मिल रही है। ऐसे छात्र छात्राओं को फेक कॉल पर भरोसा नहीं करना चाहिए। साथ ही ऐसे कॉल आने पर नजदीकी पुलिस स्टेशन पर इसकी सूचना जरूर देनी चाहिए ताकि कॉल करने वाले तक पहुंचा जा सके। मेरठ में रिहायशी इलाके में तेंदुए का घुसने का मामला सामने आया। रेस्क्यू में वन विभाग की बड़ी लापरवाही उजागर हुई है। रेस्क्यू के दौरान घर से तेंदुआ निकलकर भाग गया। तेंदुए को पकड़ने में वन विभाग नाकाम रहा। काफी समय तक खुला घूमता रहा तेंदुआ। बलिया में आचार संहिता की खुलेआम धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तिथि घोषित किए जाने के बाद भी पोल और खंभों पर चुनावी पोस्टर दिखाई दे रहा है। बलिया के बांसडीह तहसील क्षेत्र के आदर गांव के पास पोल और खंभों पर बीजेपी के चुनाव पोस्टर दिखाई दे रहे हैं। चुनावी पोस्टर को हटाने में प्रशासन की लापरवाही दिख रही है। ईद के बाद से ही मसूरी में पर्यटकों का हुजूम लगा है। नैनीताल में लोगों को होटल में कमरे मिलना मुश्किल हो गया है। ट्रैफिक भी इतना ज्यादा है कि पैदल चलने वालों को भी कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। आजमगढ़ के कंधरापुर थाना क्षेत्र स्थित मंदूरी एयरपोर्ट के एक टावर में शनिवार को सुबह आग लगने से हड़कंप मच गया। मौजूद लोगों ने भागकर किसी तरह अपनी जान बचाई। इसके बाद आग पर काबू पाने का प्रयास किया गया। बताया जा रहा है कि जिस टावर में आग लगी वह सर्वर रूम के रूम में उपयोग में आता है। शनिवार की सुबह लगभग साढ़े दस बजे विद्युत शॉर्ट सर्किट की चिंगारी के चलते आग के फैलने की बात कही जा रही है। पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। साइबर टीम और पुलिस ने गुमशुदा मोबाइल बरामद किया है। इकहत्तर मोबाइल को पुलिस और साइबर टीम ने बरामद किया है। सभी मोबाइलों की कीमत करीब बारह लाख रुपए है। गायब हुए मोबाइल को पाकर लोगों के चेहरे खिले हुए दिखाई। महोबा में आदर्श आचार संहिता की सरेआम धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। बार बालाओं का डांस सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। गांव में जमघट लगाकर कार्यक्रम हुआ। ग्राम प्रधान ने बार बालाओं पर नोट लुटाए। रायपुरा में ग्राम प्रधान के घर कुआं पूजन कार्यक्रम था। इमरान मसूद पर केशव प्रसाद मौर्य ने हमला बोला है। कहा, इंडी गठबंधन प्रत्याशी आजकल राम नाम और बगल में छुरी रखे हैं। विपक्षी पार्टी पर कहा कि सबने गुंडे पाल रखे हैं। कहा, विपक्षियों में घबराहट है, निराशा दिखाई दे रही है, कार्यकर्ताओं में कोई उत्साह नहीं है। चुनाव से पहले ही एसपी और कांग्रेस का इंडी गठबंधन है, हाल बेहाल हो गए हैं।
आज यानी शनिवार को मौसम विभाग ने यूपी के 40 जिलों में आंधी और बारिश का अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में तेज आंधी के साथ साथ हल्की बारिश पड़ने की भी संभावना है। अनुमान है कि कल का मौसम भी ऐसा ही बना रहेगा। विभाग ने पश्चिमी और पूर्वी यूपी के 46 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। इनमें 23 जिलों में ऑरेंज अलर्ट है।